नमस्कार, स्वागत है आपका filmibeat में। आपके साथ मैं हूं दीपिका दयाल। Cannes film festival शुरू होने वाला है। हॉलीवुड के साथ साथ Bollywood सितारों को भी इसका बेसब्री से इंतजार है। हर कोई जानना चाहता है कि इस बार Bollywood से कौन सी अदाकारा रेड कारपेट पे उतरेगी। जैसा कि हर बार ऐश्वर्या, दीपिका और सोनम, कटरीना कैफ जैसे सितारे रेड कारपेट पे उतरते हैं, लिहाजा इनके फैंस को इंतजार है और वो जानना भी चाहते हैं क्या इस बार भी ये सेलिब्रिटी रेड कारपेट पर उतरेंगे। चलिए हम आपको बताते हैं। वेबसाइट पिंकविला की माने तो ऐश्वर्या ने फिलहाल डेट्स फाइनल कर ली है। जी हां, ऐश्वर्या ने अपनी टीम के साथ इन डेट्स को फाइनल किया है। खबर मिली है कि ऐश्वर्या उन्नीस मई को रेड कारपेट पे उतरेगी। जी हां, इसी महीने ऐश्वर्या का अलग अंदाज आपको Cannes film festival के रेड कारपेट पे देखने को मिलेगा। वही बात अगर सोनम की की जाए तो सोनम ने ऑलरेडी अपनी डेट्स को लॉक कर दिया है। जी हां, Sonam Kapoor की डेट भी लगभग फाइनल हो गई है। जानकारी मिली है कि Sonam Kapoor बीस और इक्कीस तारीख को रेड कारपेट पे उतरेगी और अपना जलवा बिखेरेगी। जैसा कि सभी जानते हैं कि Bollywood में Sonam Kapoor को फैशन डीवा माना जाता है, लिहाजा फैंस काफी ज्यादा एक्साइटेड हैं Sonam Kapoor के लिए और देखना चाहते हैं कि Cannes film festival में इस बार Sonam Kapoor क्या कुछ पहनने वाली है। वहीं बात अगर Deepika Padukone की की जाए तो Deepika Padukone कुछ दिनों पहले ही Cannes film festival में पहुंचेगी। रिपोर्ट्स के मुताबिक Deepika Padukone उन्नीस और बीस मई को रेड कारपेट पे उतरेगी, जहां दीपिका अपना फैशन सभी को दिखाएगी। जैसा कि हम सब ने देखा था, पिछली बार दीपिका ने पिंक कलर की ड्रेस पहनी थी, उसमें वो बला की खूबसूरत लगी थी। ऐसे में फैंस की निगाहें इस बार Deepika Padukone पर भी होगी और फैंस ये भी जानना चाहते होंगे कि आखिर Deepika Padukone इस बार क्या पहनने वाली है। बहरहाल इंतजार कीजिए Cannes film festival का, जहां Bollywood की हसीनाएं दिखाएंगी अपना जलवा। खैर, हमारे इस वीडियो में बस इतना ही, लेकिन बाकी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा।